Hello everyone, this is Kundan Kumar, welcome to learning sessions. अगर आप भी iibf certifications की तैयारी कर रहे हो तो हमारे पास IT security का फुल कोर्स अवेलेबल है, जिसके अंदर हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं कंसेप्चुअल वीडियोस जो कि हमारे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के मिक्स में अवेलेबल होते हैं। इसी के साथ हम आपको mock test, mega mock test और ई पी डी एफ नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं, जिनकी हेल्प से आप इजीली रिवीजन कर सकते हो। और ये जो हमारी लाइव क्लासेस होती हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाती हैं। तो अगर आप सिस्टमेटिक मैनर में IT security की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो फटाफट से हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। हमारे जो कोर्सेज हैं वो इजीली एक्सेसिबल हैं। अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हो तो I I B F learning centre application download कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। और अगर आप एक आईओएस यूजर हो तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर लीजिए ऐप स्टोर से, और वहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन कोड यूज़ करना है जी ई जी के टी। तो फटाफट से इन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और हमारे कोर्सेज में एनरोल कर लीजिए। और अगर आप अभी हमारे कोर्स में एनरोल करते हो तो आपको लगभग 82% का ऑफ मिल जाता है हमारे कोर्सेज के लिए के ऊपर, जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है आशीष। तो फटाफट से इस कूपन कोड का यूज़ करके हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। और हमारे Telegram चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम इसमें एग्जाम से रिलेटेड, क्लासेस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो डालते रहते हैं। और अगर आपको भी किसी भी तरह की क्वेरी आती है तो आप इस चैनल पे हमें मैसेज कर सकते हो। तो फटाफट से हमारा Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आज इस लेक्चर में हम लोग एसेट क्लासिफिकेशंस एंड कंट्रोल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो फटाफट से इस सेशन को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि वो भी इस सेशन का बेनिफिट जो है ले सके। तो शुरू करते हैं आज का सेशन बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हम यहाँ पर information एसेट के बारे में समझते हैं कि information एसेट बेसिकली होते क्या हैं। तो सिंपली देखो, कंप्यूटर का कोई भी ऐसा कंपोनेंट जिसके अंदर आपने किसी भी तरह का डाटा या फिर information स्टोर करके रखा है, या फिर आप उस कंपोनेंट को यूज करते हो information और डाटा को ट्रांसफर करने के लिए, तो वो जो कंपोनेंट है कंप्यूटर का उसी को हम information एसेट कहते हैं। जैसे एग्जांपल के मान के चलो आपके पास एक हार्ड डिस्क थी, ठीक है, जिसके अंदर आपने अपने बिजनेस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डाटा और information को स्टोर करके रखा है ताकि जब भी आपको जरूरत हो तो आप उस information को एक्सेस कर सको और अपना काम कर सको। तो ये जो हार्ड डिस्क है ना, ये हमारी क्या कहलाएगी, एक information एसेट कहलाएगी, और ये काफी जरूरी होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और इसको प्रोटेक्ट करके रखना भी काफी यहाँ पे जो है जरूरी होता है। क्लियर आपको? तो अगर आप यहाँ पर इसका मीनिंग देखोगे तो मीनिंग में क्या लिखा है, information asset is a computer component. ये कंप्यूटर का कंपोनेंट होता है जहां पर आपने information स्टोर करके रखी है या फिर information पास की जा रही है। और अगर किसी केस में ये जो information एसेट है वो नॉन अवेलेबल हो जाती है, यानी कि आप उसको एक्सेस नहीं कर पाते हो, तो उसके, उसकी वजह से हमारे बिजनेस के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है और हमें यहाँ पर जो है लॉस होता है। अब information एसेट के अंदर कोई भी यहाँ पर हार्डवेयर भी हो सकती है और सॉफ्टवेयर भी हो सकता है। जैसे मैंने आपको बोला कंप्यूटर का कंपोनेंट, तो कंप्यूटर दो कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। तो कोई भी हो, हार्डवेयर हो चाहे सॉफ्टवेयर हो, वो हमारा information एसेट जो है कहलाएगा। जैसे मैं एग्जांपल दूं तो हार्डवेयर हो गया हार्ड डिस्क, ठीक है, क्या हो गया? Hard disk. सॉफ्टवेयर क्या होगा? कोई भी ऐसी एप्लीकेशन जिसको आप यूज कर रहे हो information को ट्रांसफर करने के लिए, तो वो हमारा information सॉफ्टवेयर एसेट में आ जाता है। क्लियर आपको? नेक्स्ट बात करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ information एसेट। अब जैसे मैंने आपको बताया किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अपने information एसेट्स को सिक्योर करना जरूरी होता है, क्योंकि अगर information एसेट्स के साथ छेड़छाड़ की जाती है, उसमें किसी भी तरह के अनऑथराइज एक्सेस होता है, तो हमारा information जो है वो यहाँ पर लीक हो जाता है, वो यहाँ पर चोरी हो जाता है, जिसका इन्फो, जिसका ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। तो उसको प्रोटेक्ट करना जरूरी होता है। तो प्रोटेक्शन ऑफ information एसेट का मतलब है कि हमें कुछ security इनिशिएटिव और मेजर्स लेने हैं ताकि हम अपनी information एसेट को सिक्योर कर पाए। अब ये जो security इनिशिएटिव मेजर्स होते हैं वो डिपेंड करते हैं कि एसेट किस कैटेगरी है। जैसे आप देखते हो कि बहुत सारी information एसेट्स है जिसमें से कुछ एसेट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, कुछ एसेट्स कम इंपॉर्टेंट होती है। तो जो security मेजर्स है ना वो एसेट की नेचर के हिसाब से ही यहाँ पर जो है लिए जाएंगे। जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी एसेट होगी उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, ठीक है, उसके लिए स्ट्रिक्ट security मेजर्स यूज़ किए जाएंगे, और जो कम होगी उसके लिए उसके ऊपर कम ध्यान जो है दिया जाएगा। तो हर ऑर्गेनाइजेशन को एक प्रोटेक्शन मैकेनिज्म का यूज़ करना है ताकि वो उस एसेट्स को सिक्योर कर पाए। प्रोटेक्शन मैकेनिज्म के अंदर कुछ यहाँ पर पॉलिसीज और प्रैक्टिसेस जो है वो कंपनीज को फॉलो करनी है ताकि वो information एसेट को प्रोटेक्ट कर पाए हर किसी, हर किस तरह के यहाँ पर खतरे से। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं कंट्रोल्स की। क्या है हमारे यहाँ पर कंट्रोल। अब कंट्रोल क्या होता है? तो बेसिकली देखो कंट्रोल यहाँ पर क्या है, मेजर्स है, मैकेनिज्म है, कुछ यहाँ पर security मेजर्स हैं, मैकेनिज्म है, कुछ तरीके हैं जिसका यूज करके हम अपने information सिस्टम, डाटा और technology को सिक्योर कर पाते हैं। जैसे एग्जांपल के मान के चलो, जैसे एग्जांपल के मान के चलो आपका एक डाटा सेंटर था जिसके अंदर बहुत सारा डाटा सर्वर जो है वो यहाँ पर आपने रखा हुआ था। अब इसकी security जरूरी है, तो इसके लिए आपने क्या किया, एक बाहर गेट पर गार्ड जो है वो अपॉइंट कर दिया जो कि यहाँ पर रखवाली करेगा और सिर्फ ऑथराइज पर्सन को ही इसके अंदर जाना देगा। तो ये जो इनिशिएटिव है, ठीक है, ये जो मेजर है, इसी को हम यहाँ पर एक तरह का क्या कहेंगे, कंट्रोल कहेंगे, जो कि आपने एप्लीकेबल किया है ताकि information एसेट को यहाँ पर प्रोटेक्ट जो है वो किया जा सके। तो जितने भी इनिशिएटिव मैकेनिज्म्स आप यूज कर रहे हो हमारे information एसेट्स को सिक्योर करने के लिए, वो हमारा साथ में उसको आप क्या कह दोगे, कंट्रोल कह दोगे। क्लियर आपको? और ये जो कंट्रोल होते हैं वो जनरली हमारे टॉप मैनेजमेंट के द्वारा इनिशिएट किया जाता है, यानी कि कंट्रोल्स के अंदर जो भी मेजर्स आते हैं, मैकेनिज्म आते हैं, वो यहाँ पर टॉप मैनेजमेंट जो है इनिशिएट करती है ताकि information एसेट को प्रोटेक्ट किया जा सके। क्लियर आपको? अब ये जो कंट्रोल्स होते हैं ना वो डायनामिक होनी चाहिए। डायनामिक का मतलब है कि अगर कोई चेंज आता है, मान के चलो कि technology चेंज हो गई है, technology ऐसी आ गई है कि आप हमारे पास जो technology है वो सही नहीं है उसके हिसाब से, तो हमें अपने जो कंट्रोल मेजर्स हैं वो भी यहाँ पर चेंज करने जरूरी होते हैं। ठीक है, क्योंकि देखो हो सकता है ना कि आपने एक सॉफ्टवेयर बनाया, बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, उसे हैक करना इम्पॉसिबल है। पर एक ऐसी technology आ गई जिससे क्या हुआ कि अब उसको इजीली कोई भी हैक कर सकता है। तो आपने क्या किया, इसके लिए जो पहले security मेजर्स है उसमें थोड़ी अपडेशन कर दी, कुछ नई चीजें ऐड कर दी ताकि नई technology के साथ भी इसको जो है हैक ना किया जा सके। तो ये बेसिकली क्या है, डायनामिक हुआ ना। अगर डायनामिक नहीं होता तो आप यही सिस्टम यूज करते और अपना डाटा ब्रीच हो जाता। तो डायनामिक होना जरूरी है। नेक्स्ट बात करते हैं कंट्रोल ऑफ हार्डवेयर इक्विपमेंट। अब जैसे कि आप लोग को पता है कि information एसेट के अंदर हमारे हार्डवेयर्स भी आ जाते हैं और हमारे यहाँ पर सॉफ्टवेयर ही आ जाते हैं, और दोनों को प्रोटेक्ट करना जरूरी होता है। दोनों को प्रोटेक्ट करने के जो तरीके होते हैं, जो मेजर्स होते हैं, जो मैकेनिज्म होते हैं, वो यहाँ पर अलग-अलग होते हैं। तो हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से उनको यहाँ पर स्टडी करेंगे। तो पहले बात करते हैं हार्डवेयर इक्विपमेंट की। जितने भी हमारे हार्डवेयर इक्विपमेंट है उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, उसको कैसे सिक्योर रख सकते हैं। तो मेजर्स को देखने से पहले हार्डवेयर होता क्या है वो समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम या फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ठीक है, जो कि जिसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस होती है। फिजिकल एग्जिस्टेंस होने का मतलब है कि आप उसको देख सकते हो, उसको टच कर सकते हो, उसको फील कर सकते हो, तो वो हमारा हार्डवेयर जो है वो कहलाता है। जैसे अगर हम एक कंप्यूटर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो कंप्यूटर के अंदर जो मॉनिटर है, ठीक है, उसको आप देख सकते हो, उसको टच कर सकते हो, फील कर सकते हो, तो उसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस है, तो वो क्या कहलाएगा, एक हार्डवेयर कंपोनेंट कहलाएगा कंपोनेंट का। दूसरा देखो क्या है हमारा यहाँ पर कीबोर्ड हो गया, ठीक है, तो कीबोर्ड भी एक हार्डवेयर है क्योंकि उसको आप टच कर सकते हो, फील कर सकते हो। तो जितने भी आपको फिजिकल एग्जिस्टेंस वाली कंपोनेंट दिखेंगे वो हमारे हार्डवेयर की कैटेगरी में जो है आ जाएंगे। क्लियर है। अब इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, क्या क्या यहाँ पर स्टेप्स जो है वो लेने पड़ते हैं ताकि हार्डवेयर को, हार्डवेयर इक्विपमेंट को सिक्योर किया जा सके। तो पहला इंपॉर्टेंट स्टेप क्या होता है, identification of hardware information asset, ठीक है। तो पहला जो स्टेप है वो यही है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी हार्डवेयर, अ, information एसेट्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना है कि कौन-कौन से हार्डवेयर इक्विपमेंट्स हैं जो कि information एसेट हैं जिनको हमें सिक्योर करने की जरूरत है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस स्टेप के अंदर इनिशियल रिकॉग्निशन करनी है, कैटलॉगिंग करनी है ताकि हम उनको आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है, उनको टैग्स दे सके ताकि उसके हिसाब से हम security मेजर्स जो है ले सकें। और ये जो स्टेप होता है ना, एक फाउंडेशन स्टेप होता है। फाउंडेशन स्टेप का मतलब है कि आगे जो भी चीजें होंगी security को मेंटेन करने के लिए वो इसी स्टेप पे डिपेंड करता है, क्योंकि इसके अंदर हम जितनी भी information एसेट है उसको आइडेंटिफाई कर चुके हैं। अब जो security मेजर्स होंगे ना वो इसी के ऊपर लिए जाएंगे, यानी कि जो information एसेट हमने आइडेंटिफाई किए हैं उन्हीं को सिक्योर करने के लिए हम मेजर्स करेंगे। अगर ये स्टेप आपने अच्छे से नहीं किया, यानी कि जितने भी क्रिटिकल information एसेट थे उसको आपने आइडेंटिफाई नहीं किया, तो नेक्स्ट स्टेप आप ले ही नहीं सकते हो। नेक्स्ट क्या, रिकॉर्डिंग फ्रॉम प्रोक्योरमेंट स्टेज, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमें रिकॉर्डिंग करनी है, रिकॉर्डिंग का मतलब डॉक्यूमेंटेशन करनी है। तो जब भी आप किसी एसेट को, हार्डवेयर एसेट को, information एसेट को एक्वायर करते हो, तो जब आप उसको एक्वायर कर रहे हो, एक्वायर करने का मतलब आप परचेज कर रहे हो, ठीक है, तभी से उसकी रिकॉर्डिंग करनी शुरू कर देनी है। यानी उससे रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट डाटा है, information है, रिकॉर्ड्स है, वो आपको मेंटेन करने जरूरी है ताकि आप उस information का यूज करके उस हार्डवेयर को ट्रैक कर सको। क्लियर है? तो एक कॉम्प्रिहेंसिव सेट ऑफ information जैसे कि मेक एंड मॉडल क्या है, उसका परचेज डेट क्या है, वेंडर डिटेल्स क्या है, वारंटीज क्या है, उन सभी को एक डॉक्यूमेंट के अंदर जो है रिकॉर्ड करना है, उनकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन जो है वो करनी है। नेक्स्ट बात करते हैं क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन फैक्टर। अब हमें क्या करनी है, क्लासिफिकेशन करनी है। यहाँ तक हमने आइडेंटिफाई कर लिया है, उसके बाद हमने उसकी डॉक्यूमेंटेशन भी कर ली, यानी कि इंपॉर्टेंट information को भी रिकॉर्ड कर लिया। अब ये जो information हमने रिकॉर्ड किया इसके बेस पर हम हार्डवेयर की क्लासिफिकेशन करेंगे। क्या करेंगे, यहाँ पर हार्डवेयर की क्लासिफिकेशन करेंगे, देखेंगे कि कौन सी हार्डवेयर information ऐसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्रिटिकल है, और कौन सी कम ज़रूरी है, ताकि उसके हिसाब से हम यहाँ पर security मेजर जो है वो ले सकें। क्लियर है आपको? तो आपको security मेजर्स और रिसोर्स एलोकेशन को प्रायोरिटाइज करने के लिए, मतलब प्रायोरिटी देने के लिए क्लासिफिकेशन करनी जरूरी होती है। अब जो हार्डवेयर है वो यहाँ पर कई बेसिस पे जो है हम क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम क्रिटिकलिटी के बेसिस पे करें तो हार्डवेयर क्या हो सकते हैं, क्रिटिकल हो सकते हैं, सेमी क्रिटिकल हो सकते हैं, या फिर नॉन क्रिटिकल हो सकते हैं। इसके बारे में ऑलरेडी हमने पढ़ चुके हैं, ठीक है, पिछले लेक्चर्स में। क्लियर है? तो ऑर्गेनाइजेशन के ऑपरेशंस के अकॉर्डिंग हम हार्डवेयर को यहाँ पर जो है क्लासिफाई कर सकते हैं। उसके बाद हम फाइनेंशियल वैल्यू के ऊपर भी क्लासीफाई कर सकते हैं, यानी कि कौन सी हार्डवेयर एसेट ज़्यादा महंगी है, कौन सी कम महंगी है, जिसके लॉस होने से ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस होगा, वो चीज़ हम यहाँ पर आइडेंटिफाई जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, इन्वेंट्री कंट्रोल। इन्वेंट्री कंट्रोल के अंदर जो भी हमारे पास हार्डवेयर इक्विपमेंट्स पड़े हुए हैं, ठीक है, उसको हम कंट्रोल करते हैं। जैसे कि मान के चलो एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके पास यहाँ पर जो है हंड्रेड हार्डवेयर इक्विपमेंट्स हैं जो कि information, इंपॉर्टेंट information एसेट है, ठीक है। तो इन्हें कंट्रोल करना जरूरी है। कंट्रोल करने का मतलब कि इनकी मूवमेंट पे थोड़ा ध्यान रखना है कि कौन सी एसेट किस डिपार्टमेंट में है, कौन उसको यूज कर रहा है, सही तरीके से यूज किया जा रहा है कि नहीं, अगर ट्रांसफर किया जा रहा है तो कैसे किया जा रहा है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर जो है वो देखते हैं। क्लियर है? तो इन्वेंट्री कंट्रोल के अंडर हमारे जो हार्डवेयर एसेट्स हैं उनको हम रियल टाइम बेसिस पे ट्रैक करेंगे, उनका स्टेटस क्या है, लोकेशन क्या है, उसको यहाँ पर जो है जानेंगे, ताकि किसी भी तरह की अगर यहाँ पर मिसिंग की रिपोर्ट होती है, अगर हमारा कोई हार्डवेयर एसेट मिसिंग हो जाता है या फिर उसको कोई चोरी कर लेता है, तो वो हमें यहाँ पर पता लग सके। नेक्स्ट बात करते हैं मॉनिटरिंग हार्डवेयर मूवमेंट्स, ठीक है। तो हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, जो हमारे हार्डवेयर मूवमेंट्स है, जैसे कि होता है ना कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंडर कोई भी हार्डवेयर एसेट है वो एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट फिर तीसरे डिपार्टमेंट में जाता रहता है। जैसे एग्जांपल दूं, एक सिंपल से एग्जांपल, कोई पेन ड्राइव है, ठीक है, तो एक पेन ड्राइव जो है वो एक डिपार्टमेंट से कभी उसके पास, कभी उसके पास, कभी उसके पास जाता रहता है। तो हमें क्या करना है, इसकी मूवमेंट पे ध्यान रखना है कि कब कब कौन सी हार्डवेयर एसेट कब जा रहा है, ताकि कोई भी अनऑथराइज ट्रांसफर को हम रोक सके, यानी कि जो ऑथराइज किया ही नहीं हुआ है, ठीक है। जैसे मान के चलो हमने कहा था कि ये जो पेन ड्राइव वो ए डिपार्टमेंट में ही रहेगी, पर हमने क्या किया, इसको बी में ट्रांसफर कर दिया, तो ये क्या हो गया, एक अनऑथराइज ट्रांसफर हो गया। तो ये इसको रोकना है, ठीक है, साथ ही मिसप्लेसमेंट ऑफ हार्डवेयर एसेट को भी रोकना है। नेक्स्ट बात करते हैं रिव्यूइंग कंट्रोल एडिक्वेसी। जो हमने कंट्रोल मेजर्स इंप्लीमेंट किए हैं वो कैसे हैं, वो अच्छे हैं या फिर बुरे हैं, वो भी हमें यहाँ पर जो है देखना जरूरत है। क्या ये जो कंट्रोल मेजर्स है वो सफिशिएंट है हमारे हार्डवेयर एसेट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो चीज हमें यहाँ पर जो है देखते हैं। तो ये क्या थे हमारे यहाँ पर स्टेप्स थे हार्डवेयर इक्विपमेंट security के अंडर, कंट्रोल के अंडर। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। किसी भी तरह का डाउट आता है तो आप चैट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं टेक्निक्स फॉर हार्डवेयर कंट्रोल। हम हार्डवेयर कंट्रोल आप कर कैसे सकते हैं, हमारे क्या-क्या टेक्निक्स हैं हमारे पास अवेलेबल है। तो दो इंपॉर्टेंट टेक्निक्स के बारे में हम पढ़ेंगे जो कि रिसेंटली कंपनीज यूज करती है अपने हार्डवेयर इक्विपमेंट्स को कंट्रोल करने के लिए। इसमें से जो पहली टेक्निक है वो क्या है, बार कोडिंग। क्या है हमारे यहाँ पर, बार कोडिंग। अब बार कोडिंग एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर हम एक बार कोड बनाते हैं। हम क्या करते हैं, एक बार कोड बनाते हैं और इस बार कोड के अंदर एक पर्टिकुलर हार्डवेयर से रिलेटेड, ठीक है, हार्डवेयर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट information है कि वो कब बना था, ठीक है, क्या उसका क्या प्राइस था, वो सारी चीजें हम इस बार कोड के अंदर जो है वो डाल देते हैं, ठीक है। और जैसे ये बार कोड बन के तैयार हो जाता है हम इसको हार्डवेयर इक्विपमेंट के ऊपर जो है लगा देते हैं, ताकि जब भी हमें जरूरत हो तो हम एक स्कैनर की हेल्प से, एक स्कैनर की हेल्प से इस बार कोड को स्कैन करें और सारी information जो है यहाँ पर ले सके। सिंपल प्रोसीजर यही है कि एक बार कोड बनाना है, उस बार कोड के अंदर हार्डवेयर से रिलेटेड सारी information को स्टोर करना है, फिर इस बार कोड को लगा देना है हमारे हार्डवेयर एसेट पे, फिर एक स्कैनर की हेल्प से उस बार कोड को स्कैन करना है ताकि हम उस हार्डवेयर की सारी information जो है मिनटों में ले सकें और उसके बेस पर जान सकें कि ये हार्डवेयर को सही तरीके से यूज किया जा रहा है या फिर नहीं। तो बार कोड आपने देखा होगा कुछ यहाँ पर पैरेलल लाइंस होते हैं या फिर सिक्योर्स होते हैं ब्लैक कलर्स के जिसमें व्हाइट व्हाइट स्पेस होती है, तो आपने देखा ही होगा आजकल बहुत ज्यादा यूज होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इंप्लीमेंटेशन स्टेप, यानी कि जो बार कोडिंग टेक्निक है उसको हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कैसे इंप्लीमेंट करते हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो पहला जो स्टेप होता है वो क्या है, जनरेशन ऑफ बार कोड। हमें हर एक जो हमारा यहाँ पर हार्डवेयर इक्विपमेंट है उसके लिए एक यूनिक बार कोड जो है वो यहाँ पर जनरेट करना होता है। अभी जो बारकोड है वो एक स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर का यूज करके हम यहाँ पे जो है डेवलप कर सकते हैं और इसके अंदर हमारे हार्डवेयर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जैसे कि सीरियल नंबर क्या है, मेक मॉडल क्या है, अदर रेलेवेंट डाटा वो हम शो करते हैं। नेक्स्ट क्या, लेबलिंग हार्डवेयर आइटम्स, ठीक है। अब क्या करते हैं, जो हमारा बन के तैयार हो गया बारकोड जिस हार्डवेयर के लिए हमने बनाया उसके हार्डवेयर के ऊपर उसको लेबल लगा देते हैं, उसको सिंपली लगा देते हैं। ऐसे लोकेशन पे लगाते हैं जहां पर हम आसानी से जो है उसको स्कैन कर सकें। जैसे मैं एग्जांपल दूं तो मान के चलो एक बॉक्स है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे जो बारकोड है वो बॉक्स के टॉप पे लगाएंगे ताकि इजीली उसको स्कैन कर लिया जाए। अगर किसी ने नीचे लगा दिया तो उसको पलटाना पड़ेगा, ठीक है, तो स्कैनिंग में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो ऐसे नहीं करना है, ईजिली लोकेटेबल लोकेशन पे। नेक्स्ट क्या है, स्कैनिंग एंड डाटा कैप्चर। तो एक स्कैनर की हेल्प से, ठीक है, आप कोई स्कैनर हमारा एक डिवाइस हो सकता है या फिर मोबाइल के अंदर भी आजकल स्कैनिंग काफ़ी हो जाती है, तो स्कैनिंग का यूज करके जितनी भी information वगैरह है उस बार कोड से रिलेटेड वो हम यहाँ पर कैप्चर जो है वो कर लेंगे। क्लियर है आपको? ये क्या था, टेक्निक्स था इंप्लीमेंट का। नेक्स्ट बात करते हैं एडवांटेजेस। अब बार कोडिंग के एडवांटेजेस क्या होते हैं, हम इसको जब यूज करते हैं तो क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला बेनिफिट है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी काफी बढ़ जाती है क्योंकि एक हार्डवेयर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट information है, डाटा है, वो हम क्विकली जो है एक्वायर कर लेते हैं।
वही काम अगर हम मैनुअली करें तो उसमें काफ़ी टाइम जाता है, ठीक है। तो इसीलिए ये काफ़ी एफिशिएंट भी होती है। नेक्स्ट क्या है, एक्यूरेसी। एक्यूरेसी मेंटेन रहती है। देखो जब आप कोई मैनुअली काम करते हो तो उसमें डाटा एंट्री एरर हो जाती है, पर इसके अंदर मैनुअली कुछ नहीं करना, बल्कि ऑटोमेटिकली जो information हमने स्टोर करके रखा है उन्हें ही यहाँ पर एक्वायर कर लेना और उसी का यूज जो है वो कर लेना है। तो डाटा एंट्री एरर कम हो जाती है, इससे एक्यूरेसी मेंटेन रहती है। नेक्स्ट है कॉस्ट इफेक्टिव। कॉस्ट इफेक्टिव काफ़ी रहती है, ठीक है, ईजी है, एक, एक दो रुपये में बारकोड बनाया, ठीक है, बनाने में टाइम लगता है उसको, उसकी कॉस्ट जनरली एक से दो रुपये यहाँ पर आती है, उसको चिपकाया और उसको स्कैन जो है वो कर लिया। नेक्स्ट क्या है, वर्सटैलिटी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये जो बारकोड होता है इसको हम अलग-अलग सरफेस और मटेरियल्स पे यूज कर सकते हैं, लोहा हो गया, स्टील हो गया, इन सभी पे यूज कर सकते हैं और उसके ऊपर हम लगा के उसको यूज कर सकते हैं। तो वर्सटैलिटी काफी यहाँ पर पाई जाती है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट टेक्निक हमारी यहाँ पर क्या है, आर एफ आई डी, जिसको हम रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन भी यहाँ पर जो है वो कहते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टेक्निक है जिससे हम हार्डवेयर को ट्रैक कर पाते हैं, उसकी मूवमेंट को ट्रैक कर पाते हैं। अब इस टेक्निक के अंदर होता क्या है, तो दो चीजें आपने यहाँ पर इस टेक्निक के अंदर जाननी है। पहला क्या है, R F I D tags और R F I D reader, ठीक है। तो इस टेक्निक के अंदर सबसे पहली जो चीज की जाती है वो क्या होती है, एक हार्डवेयर लिया जाता है जिसकी मूवमेंट को आप ट्रैक करना चाहते हो और उसके लिए एक R F I D tags यहाँ पर जो है वो बनाए जाते हैं और इस टैग्स के अंदर हार्डवेयर से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट information है उसको यहाँ पर स्टोर कर दी जाती है और इस टैग को फिर उस हार्डवेयर के ऊपर जो है वो लगा दिया जाता है। उसके बाद एक हमारे पास R F I D reader होता है, इसका यूज करके, ठीक है, इसका जो मेन काम होता है वो यही होता है कि ये जो टैग्स हैं उनको रीड करना होता है, ठीक है। तो ये जो R F I D reader होते हैं ये रेडियो फ्रिक्वेंसी का यूज करके, मतलब कोई स्कैनिंग नहीं कर रहे हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी का यूज करके ये जो टैग्स है इसके अंदर जो भी information है उसको यहाँ पर जो है एक्वायर करते हैं और उसके बेस पर जो हार्डवेयर है उनको ट्रैक कर लिया जाता है। एक बेस्ट एग्जांपल आपको दूं तो देखो, जब हम कार वगैरह से जाते हैं, हाईवेज पे जाते हैं, तो हमें टोल टैक्स पे करना पड़ता है। नॉर्मल टोल टैक्स कैसे पे होता है, आप जाते हो, ठीक है, वो आपकी information लेता है, फिर आपको उसकी पेमेंट यहाँ पे जो है वो करनी पड़ती है। पर आजकल न्यू technology यहाँ पर सुना ही होगा आपने, फास्ट टैग। फास्ट टैग क्या होता है कि आप एक फास्ट टैग बनाओगे, उसके अंदर सारी डिटेल जो है आपके कार के रिलेटेड होगी, ठीक है, वो डाल दी जाएगी और उसको आप अपने कार पे प्लेस करते हो। जैसे ही आप टोल टैक्स पे जाते हो तो ऑटोमेटिकली जो रीडर होता है टोल टैक्स पे लगा होता है वो जो है फास्ट टैग को स्टडी कर लेता है और उसमें से आपकी information ले लेता है और जो भी टोल टैक्स बनता है वो यहाँ पर अपने आपके बैंक अकाउंट से जो है वो कट हो जाता है। तो ये जो टेक्निक है इसी को हम क्या कहते हैं यहाँ पर आर एफ आई डी। क्योंकि देखो जो आप कार में बैठे हो, रीडर बैठा है, जो काउंटर बना है वहां पर, तो वो दूर से ही उसको जो है वो स्कैन कर लेता है, मतलब रीड कर लेता है। तो वो कैसे हो पाता है, तो बीच में रेडियो फ्रिक्वेंसी चल रही होती है उसका यूज करके। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन स्टेप्स की, ठीक है, तो इंप्लीमेंटेशन स्टेप क्या है, तो पहला क्या है कि tagging hardware with R F I D, यानी कि R F D, R F I D बनाने हैं और हार्डवेयर को उसके ऊपर, मतलब हार्डवेयर के ऊपर वो लगाने।
ठीक है। अब ये जो R F I D tags होते हैं, ठीक है, सिंपली जो टैग्स होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। पहला क्या होता है पैसिव और एक होता है एक्टिव, ठीक है। पैसिव R F D tags वो टैग्स होते हैं जिसके अंदर अपना कोई पावर का सोर्स नहीं होता, मतलब कि ये किसी दूसरे से पावर लेकर जो है वो यहाँ पर चल रहा होता है। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो एक फास्ट टैग है, वो यहाँ पर जो रीडर है, ठीक है, जो हमारा R F I D reader है उससे एनर्जी लेता है और यहाँ पर काम करता है, तो ये हो गया पैसिव। एक्टिव क्या होता है, active R F I D tags वो होते हैं जो जिसका एक अपना इंटरनल पावर सोर्स होता है, जैसे कि उसके अंदर कोई बैटरी वगैरह यहाँ पे जो है लगा दी, वो हमारा एक्टिव होता है। नेक्स्ट क्या है, डिप्लॉइंग R F D reader. उसके बाद देखो जब हमने टैग्स लगा दिया हार्डवेयर के ऊपर, तो जहां पर हमें स्कैनिंग करनी है, जहां पर हमें ट्रैकिंग करनी होती है, जैसे मेनली ट्रैकिंग कहाँ पे होती है, मेन गेट पे होती है, या फिर अगर कोई डिपार्टमेंट का जो मेन गेट है वहां पर होती है, तो वहां पर हमें R F I D reader जो है वो डेवलप कर देना है, वहां पे लगा देना है, ताकि जैसे ही जैसे ही कोई हार्डवेयर आए तो हम उसको स्कैन कर सके और उससे information जो है यहाँ पर ले सके। उसके बाद क्या है, डाटा टर्मिनेशन। अब जो R F I D reader है वो यहाँ पर R F I D tag से डाटा को कैप्चर करता है और उसके बेस पर जो है सारा जो information है उसको कैप्चर कर लेता है और उसको बैक एंड जो सिस्टम है हमारा उसके पास यहाँ पर जो है भेज देता है। नेक्स्ट है रियल टाइम ट्रैकिंग। यहाँ पर जो ट्रैकिंग होती है वो रियल टाइम बेसिस पे होती है, जैसे आपने रीडर ने उसको स्कैन किया उसको information मिल जाती है। नेक्स्ट क्या है advantages of R F I D. इसके हम एडवांटेजेस यहाँ पर क्या क्या होते हैं, तो पहला क्या है कॉन्टैक्टलेस ऑपरेशन, यानी कि हमें कॉन्टैक्ट बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया आपको, कार में आप बैठे हो, वो पर्सन अपने काउंटर पर बैठा है, तो बिना एक दूसरे से कॉन्टैक्ट में आए आसानी से जो है वो यहाँ पर information जो है कलेक्ट कर ली जाती है और काम हो जाता है। नेक्स्ट है ऑटोमेशन एफिशिएंसी, तो सारा काम जो है वो ऑटोमेटिकली होता है, मशीन्स की हेल्प से होता है, ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत ही कम होती है, जिससे क्या होता है कि काम जल्दी होता है और एफिशिएंसी भी इंक्रीज होती है। नेक्स्ट क्या लॉन्ग रेंज स्कैन, ठीक है। जब हम यहाँ पर बार कोडिंग की बात करते हैं तो जब भी आप बार कोड को स्कैन करते हो, नॉर्मली अगर आप मोबाइल फोन से भी करते हो तो आपको स्कैनर जो है उसके पास में लेकर जाना पड़ता है, पर ये जो स्कैनिंग करता है वो लॉन्ग रेंज पे भी कर देता है, मतलब कि मतलब आप कार में दूर भी बैठे हो तो आसानी से उसको स्कैनिंग जो है वो कर लेता है। नेक्स्ट है ड्यूरेबिलिटी। अब ये जो आर एफ डी टैग्स है वो ड्यूरेबल काफी रहते हैं, बहुत टाइम तक चलते हैं, मतलब अगर आप एक बारी आर एफ डी टैग बना देते हो तो वो चलते ही रहते हैं, मतलब जल्दी खराब नहीं होते। नेक्स्ट अगर कंपैरिजन की बात करें इन दोनों टेक्निक्स की, दोनों टेक्निक्स में से बेस्ट टेक्निक यहाँ पर कौन सी है, तो आ, कई सारे फैक्टर्स हैं। तो पहला देखो क्या है रेंज। अगर हम रेंज की बात करें तो जो आर एफ डी है वो जनरली लॉन्ग रेंज से जो है वो information को कलेक्ट करता है। बार कोडिंग के अंदर आपको नजदीक जाना पड़ता है, पर R F D long range से ही information को कलेक्ट कर लेता है। उसके बाद स्पीड की बात करें तो आर एफ डी है वो फास्टर होता है, बार कोडिंग से फास्टर होता है, जल्दी डाटा को प्रोसेस करता है। कॉस्ट की बात करें तो बार कोडिंग सस्ता होता है, ठीक है। अगर हम ऐसे नॉर्मली कंपैरिजन करो, अगर बार कोडिंग एक से दो रुपए का है तो जो आर एफ डी है वो हमारा दस से बीस रुपए का होगा, तो आर एफ डी यहाँ पर महंगा होता है।
नेक्स्ट बात करते हैं traditional methods for controlling access to hardware asset, ठीक है। कुछ यहाँ पर हम ट्रेडिशनल मेथड्स के बारे में बात करते हैं जिससे हम हार्डवेयर एसेट जो है उसके एक्सेस को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि किसी अनऑथराइज्ड पर्सन को हार्डवेयर एसेट्स को लेने में, उसको इक्विप करने में जो है हम उसको रोक सकते हैं, रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। तो पहला क्या है फिजिकल लॉक्स एंड कीज। हम यहाँ पर फिजिकल लॉक्स, ताले वगैरह यहाँ पर जो है लगा सकते हैं जिससे वही पर्सन जा सके जिसके पास उसकी चाबी हो। नेक्स्ट क्या एक्सेस कंट्रोल लिस्ट, हम एक लिस्ट बना सकते हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर एसेट, ठीक है, जो हार्डवेयर एसेट है उसको कौन कौन सा पर्सन जो है एक्सेस कर सकता है, उसको कौन यूज कर सकता है, उसकी एक लिस्ट बना दिया और लिस्ट में जिन पर्सन का नाम है वही सिर्फ इस हार्डवेयर को एसेट को यूज कर सकता है और कोई यहाँ पर नहीं कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद क्या है security गार्ड एम्प्लॉय कर सकते हैं, यानी कि पर्सन को रख सकते हैं जो कि सिर्फ ऑथराइज पर्सन को ही अंदर जाने देगा। नेक्स्ट क्या है बैज एंड आईडी सिस्टम, तो कुछ आईडी वगैरह हम बना देंगे ताकि जो पर्सन है वो अपना आईडी दिखा के अंदर जा सके। नेक्स्ट है फिजिकल बैरियर गेट्स वगैरह हम यहाँ पर बना सकते हैं। तो ये नॉर्मल सी बात है, ज़्यादा इस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं कंट्रोल ऑफ सॉफ्टवेयर एसेट। तो यहाँ तक हमने कंट्रोल ऑफ हार्डवेयर एसेट्स के बारे में डिटेल में पढ़ लिया है, तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। किसी भी तरह का डाउट आता है तो आप चैट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हो। अब बात करते हैं सॉफ्टवेयर कंट्रोल की, ठीक है। तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर होते क्या हैं तो वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो सॉफ्टवेयर देखो हमारे कंप्यूटर के ऐसे कंपोनेंट होते हैं जिनकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती। आप इसको यूज तो कर सकते हो पर आप इसको टच नहीं कर सकते, फील नहीं कर सकते। जैसे एग्जांपल के मान के चलो व्हाट्सअप हो गया, व्हाट्सअप को आप यूज कर सकते हो, उस पर मैसेज भेज सकते हो, पर उसको पकड़ के तोड़ मरोड़ नहीं सकते, ठीक है, उनकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है। तो ये हमारा क्या कहलाता है सॉफ्टवेयर। अब ये सॉफ्टवेयर की फिजिकल एग्जिस्टेंस क्यों नहीं होती? तो सिंपली देखो सॉफ्टवेयर कोई चीज नहीं होती है, बल्कि कुछ यहाँ पर सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होते हैं, कुछ सेट ऑफ गाइडेंस होते हैं जो कि यहाँ पर कंप्यूटर को दी जाती है ताकि कंप्यूटर अपना काम सही तरीके से कर सके। तो जो हार्डवेयर है, ठीक है, हार्डवेयर को कैसे काम करना है उसकी इंस्ट्रक्शन जो है यहाँ पर सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं। क्लियर है? तो मीनिंग देखोगे तो सॉफ्टवेयर क्या है, is a set of instruction and data और प्रोग्राम जो कि यहाँ पर किसी कंप्यूटर को ऑपरेट करने में और किसी स्पेसिफिक टास्क को एग्जीक्यूट करने में यहाँ पर जो है हेल्पफुल होता है। तो इसके अंदर हमारे बहुत सारे एप्लीकेशंस आ जाते हैं, सिस्टम्स आते हैं, प्रोग्राम्स आ जाते हैं जो कि हार्डवेयर को फंक्शंस करने में हेल्पफुल होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर एसेट। हमारे जो सॉफ्टवेयर एसेट्स है वो कितने टाइप्स के हो सकते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मेनली तीन तरह के सॉफ्टवेयर एसेट हो सकते हैं। पहला क्या है, डाटा information. अगर आपके पास कोई भी डाटा पड़ा हुआ है, कोई भी आपके पास information पड़ा हुआ है, ठीक है, जो कि बिजनेस रिलेटेड है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, एक सॉफ्टवेयर एसेट जो है कहलाएगा, ठीक है। तो इसमें जो डाटा है वो क्या हो सकता है, कस्टमर डाटा हो सकता है, फाइनेंशियल रिकॉर्ड हो सकता है, या फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती है। तो ये जो डाटा है आपने इसको स्टोर करके रखा हुआ है, तो ये हमारा सॉफ्टवेयर एसेट की कैटेगरी में आ जाता है। नेक्स्ट क्या है, in house develop software implication, ठीक है। अब देखो जब किसी कंपनी को कोई सॉफ्टवेयर यूज करना हो, ठीक है, तो उसके पास दो ऑप्शन होते हैं। एक होता है कि वो सॉफ्टवेयर को खुद बना ले, यानी कि जो रिसोर्सेज हैं, जो बंदे हैं, वो खुद के लगाए, अपने एम्प्लॉयज को लगाए और सॉफ्टवेयर को डेवलप करे। दूसरा तरीका होता है कि थर्ड पार्टी से यहाँ पर एक्वायर कर ले, ठीक है। तो अगर कोई कंपनी अपने सॉफ्टवेयर को खुद बनाती है, यानी कि इंटरनली अपने उसको क्रिएट करती है, डिजाइन करती है और इंप्लीमेंट करती है, तो वो हमारे in house develop software application जो है वो कहलाते हैं। उसके बाद क्या है, प्रोक्योर्ड और आउटसोर्स सॉफ्टवेयर। अगर यहाँ पर हमारी जो कंपनी है वो सॉफ्टवेयर को खुद बनाने के बजाय किसी थर्ड पार्टी से, ठीक है, जो कि ऑलरेडी उस सॉफ्टवेयर को बना चुकी है, उससे एक्वायर कर लेती है, तो वो हमारी कहलाती है प्रोक्योर्ड और आउटसोर्स सॉफ्टवेयर। जैसे एग्जांपल क्या हो सकता है ना, देखो मान के चलो एक company X Y limited company, इसने एक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यहाँ पर बहुत अच्छा बनाया, तो एबीसी लिमिटेड उसको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर चाहिए, तो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर बनाने के बजाय इसने इसी से यहाँ पर किराए पे सॉफ्टवेयर को जो है ले लिया और बदले में एक फीस पे करा है, तो ये जो सॉफ्टवेयर होगा वो प्रोक्योर सॉफ्टवेयर जो है वो कहलाएगा। अब जो प्रोक्योर सॉफ्टवेयर मेनली यहाँ पर कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होते हैं, या फिर एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग सिस्टम्स होते हैं, या फिर अदर इंडस्ट्री स्पेसिफिक सॉल्यूशंस होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं pillars of security for software asset. अगर हम सॉफ्टवेयर एसेट्स की security की बात करते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं जिनके ऊपर सॉफ्टवेयर एसेट्स की security डिपेंड करती है। तो पहला जो इंपॉर्टेंट पिलर है वो क्या है, कॉन्फिडेंशियलिटी, ठीक है। तो इस ये कॉन्फिडेंशियलिटी जो पिलर है वो हमें कहता है कि जितने भी हमारे सॉफ्टवेयर एसेट्स हैं, यानी जो भी हमारे पास information है उसको कॉन्फिडेंशियल रखना है, यानी कि किसी भी तरह की अनऑथराइज एक्सेस से उसे यहाँ पर जो है बचाना है। तो जो भी हमारे पास डाटा है, जो भी information है, हमें इंश्योर करना है इस information को सिर्फ और सिर्फ वही पर्सन यहाँ पर एक्सेस कर सके जिसके पास अथॉरिटी है। कोई भी अनऑथराइज पर्सन उस information को एक्सेस ना कर सके और ना ही उसका कोई मिसयूज यहाँ पर कर सके। नेक्स्ट है इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी पिलर हमें बताता है कोई भी information, ठीक है, कोई भी information या फिर जो डाटा है, कोई भी एसेट है, वो वैसी ही होनी चाहिए जैसी हमने उसको यहाँ पर बनाया है। मतलब कि कोई भी अनऑथराइज मॉडिफिकेशन, अल्टरेशन उसमें नहीं की जानी चाहिए। जैसे अगर इसकी एग्जांपल दूं, मान के चलो अगर रमन है, उसने यहाँ पर एक मैसेज भेजा है अमन को, ठीक है, कि हाय अमन, ये भेजा है। तो इंटीग्रिटी कहते हैं कि ये जो मैसेज है ना वो ऐसे ही ऐसा ही अमन के पास पहुंचना चाहिए, ठीक है, इसमें किसी भी तरह के चेंजेस नहीं करने। अगर चेंजेस करने भी तो ऑथराइज चेंजेस होने चाहिए, यानी कि राम खुद इसमें कोई चेंजेस कर दे, यहाँ पर कोई थर्ड पर्सन जिसको अथॉरिटी नहीं है, अगर वो इसको चेंज करके कह देता है हाय राम, तो ये क्या हमारा कहलाता है, ये हमारा इंटीग्रिटी नहीं कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अवेलेबिलिटी। अवेलेबिलिटी का मतलब होता है कि कोई भी information अवेलेबल रहनी चाहिए। देखो हम information को स्टोर करके इसलिए रखते हैं ताकि जब भी उसे हमें उस information की जरूरत पड़े तो हम उस information का यूज कर सकें। तो अवेलेबिलिटी पिलर कहता है कि जब भी हमें नीडेड हो, हमें information की जरूरत हो, तो information हमेशा हमारे पास अवेलेबल होती है। अगर वो अवेलेबल नहीं होती है उस टाइम तो कोई फायदा नहीं है information एसेट को मेंटेन करने का। नेक्स्ट क्या है, non repudiation. Non repudiation pillar कहता है कि जब भी कोई पर्सन, यानी कि जो ऑनर है information एसेट का, वो किसी information को सेंड करता है, कोई भी मैसेज सेंड करता है, तो उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, उसकी जो अकाउंटेबिलिटी है वो इस ऑनर पे है। यानी कि अगर मान के चलो ए पर्सन है, उसने यहाँ पर बी पर्सन को कोई मैसेज भेजा है, तो इस मैसेज की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो एक ही बनती है। जो ए है वो यहाँ पर मना नहीं कर सकता कि मैंने ये मैसेज जो है वो नहीं भेजा था। अगर इस मैसेज से बी का कोई भी लॉस होता है तो उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएगा वो ए पर्सन ही यहाँ पर उठाएगा, इसे ही भरना पड़ेगा। यानी कि कोई भी पर्सन मैसेज भेज के ये नहीं बोल सकता कि मैंने मैसेज यहाँ पर नहीं भेजा है।
नेक्स्ट बात करते हैं characteristics of effective control measures. अगर हम इफेक्टिव कंट्रोल मेजर्स इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो क्या-क्या चीजें उसमें होनी चाहिए। तो पहला जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो क्या है, इंटीग्रेशन। जो हमारे यहाँ पर कंट्रोल मेजर्स हैं, यानी कि जो हमारी कंट्रोल पॉलिसी है वो हमारे ओवरऑल सिस्टम के साथ इंटीग्रेट होनी चाहिए। मतलब कि जैसे मान के चलो हमारे बिजनेस की एक ओवरऑल पॉलिसी है, ठीक है, ओवरऑल पॉलिसी या फिर बिजनेस स्ट्रेटजी है, तो जो हमारी कंट्रोल पॉलिसी ना ये ओवरऑल बिजनेस स्ट्रेटजी के साथ इंटीग्रेट होनी चाहिए, उसके साथ में मिलकर यहाँ पर होनी चाहिए। मतलब ऐसा ना हो कि कंट्रोल जो है वो आइसोलेट है, आपने अलग से उसको यहाँ पर जो है बनाया है, जिसकी वजह से हमारे जो बिजनेस ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो यहाँ पर अचीव नहीं हो पा रहे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, नॉन रिमूवेबिलिटी। जो हमारे कंट्रोल मेजर्स है वो ऐसे होने चाहिए कि हम इजीली उसको रिमूव ना कर सकें, यानी कि इंश्योर करना है कि कंट्रोल मेजर्स इंप्लीमेंट किए ही जाने चाहिए, किसी भी मौके पे जो मैनेजमेंट है उसको वापस ना ले सके। उसके बाद क्या है, परफॉर्मेंस इन्हांसमेंट। जो हमारे यहाँ पर कंट्रोल मेजर्स होने चाहिए वो ऐसे होने चाहिए कि हमारी जो परफॉर्मेंस है ना वो समय के साथ इंक्रीज हो। हमारा जो बिजनेस ऑपरेशंस है, ठीक है, हमारा जो सिस्टम परफॉर्मेंस है वो स्लो नहीं होनी चाहिए, वो बढ़ती रहनी चाहिए। नेक्स्ट है ईज ऑफ इम्प्लीमेंटेशन। जो हमारे कंट्रोल मेजर्स हैं वो ऐसे होने चाहिए कि हम उसको ईजिली इंप्लीमेंट कर सकें, मतलब कि कॉम्प्लेक्सिटी कम होनी चाहिए, सिंपल होनी चाहिए ताकि उसको ईजिली अंडरस्टैंड करके ईजिली इंप्लीमेंट भी कर दिया जा सके। नेक्स्ट है इफेक्टिवनेस मेजरमेंट। तो कंट्रोल मेजर्स ऐसे होने चाहिए कि उनकी इफेक्टिवनेस कितनी है, वो कितने इफेक्टिव है, कितने अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, उसको भी हम यहाँ पर मेजर कर सके। नेक्स्ट क्या है, डायनामिक अपग्रेडेबिलिटी, मतलब कि डायनामिकली अगर चेंजेस आते हैं तो हम कंट्रोल मेजर्स को चेंज भी कर सके, ऐसा होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक देखो क्या है, आईटी एसेट मैनेजमेंट। क्या है, आईटी एसेट मैनेजमेंट। तो आईटी एसेट मैनेजमेंट जो है वो हमारे जितने भी information एसेट है उन सभी के साथ जो है रिलेटेड होते हैं। यानी कि जब भी हम आईटी एसेट मैनेजमेंट की बात करते हैं तो इसमें हमारे हार्डवेयर information एसेट और जो सॉफ्टवेयर information एसेट है वो दोनों ही इंक्लूड किए जाते हैं। तो ये काफी वाइडर कॉन्सेप्ट है। तो आईटी एसेट मैनेजमेंट के अंदर होता है क्या, बेसिकली कुछ यहाँ पर एक्टिविटीज होती हैं, एक सेट ऑफ एक्टिविटीज होती हैं जिनका यूज करके जितने भी हमारे आईटी एसेट्स होते हैं उनको हम कंट्रोल करते हैं और यहाँ पर जो है वो मैनेज करते हैं। तो आईटी एसेट मैनेजमेंट का मतलब है कि जितने भी हमारे information एसेट्स हैं उन्हें हमें कंट्रोल करना है, मैनेज करना है ताकि उनकी security जो है वो मेंटेन रह सके। ठीक है, अब कौन-कौन सी एक्टिविटीज होती हैं, तो पहले अगर हम हार्डवेयर आईटी एसेट्स की बात करें तो कौन-कौन सी एक्टिविटीज जो है वो आईटी एसेट मैनेजमेंट के अंदर परफॉर्म की जाती है। पहला क्या है, ट्रैकिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन। जो हमारे हार्डवेयर एसेट्स हैं उनकी हमें प्रॉपर ट्रैकिंग करनी है कि हमारा एसेट कब आया था, कहाँ पे गया है, कैसे यूज हो रहा है, और उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन भी करनी है। ठीक है, तो सारी डिटेल्स हमें संभाल के रखनी है। उसके बाद क्या है, identification of under utilize asset. ठीक है, ऐसी एसेट्स जो कि अंडर यूटिलाइज है, मतलब कि जिनका हम यूटिलाइजेशन कर सकते थे पर कम यूज कर रहे हैं या फिर बिल्कुल ही यूज नहीं कर रहे हैं, उसे हमें यहाँ पर जो है आइडेंटिफाई करना है। उसके बाद क्या है, एम्प्लॉय इक्विपमेंट मॉनिटरिंग। जो हमारा एम्प्लॉय है जो कि हार्डवेयर एसेट को यूज कर रहा है उसके ऊपर भी हमें मॉनिटर करना है कि कौन सा एम्प्लॉय कौन सी हार्डवेयर एसेट को यूज कर रहा है, कैसे यूज कर रहा है, सही तरीके से यूज कर रहा है नहीं कर रहा है, वो चीज हम यहाँ पर देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, सॉफ्टवेयर आईटी एसेट।
अगर हम सॉफ्टवेयर एसेट, IT asset की बात करें तब हमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज परफॉर्म करनी है। तो पहला क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव सॉफ्टवेयर एसेट मैनेजमेंट। हमें यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव जो हमारी सॉफ्टवेयर एसेट्स हैं उनकी मैनेजमेंट करनी है। इसके लिए इंश्योर करना है, ठीक है, इसके लिए इंश्योर करना है कि हमारे पास जितनी भी सॉफ्टवेयर एसेट्स हैं उनका एक कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल्स हमें मेंटेन करके रखनी है, उनकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करनी है ताकि उसका एक ओवरव्यू हमें यहाँ पर मिल सके। नेक्स्ट है लाइसेंस कंप्लायंस। तो ध्यान रखना है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी सॉफ्टवेयर यूज किए जाएं वो लाइसेंस सॉफ्टवेयर हो, यानी कि आपने कोई भी ऐसी इलीगल सॉफ्टवेयर ना यूज कर रहे हो जिसमें कोई किसी भी तरह का खतरा हो। तो कोशिश करनी है जितने भी सॉफ्टवेयर हो वो लाइसेंस सॉफ्टवेयर हो। नेक्स्ट है डाटाबेस प्रोटेक्शन। क्या है डाटाबेस प्रोटेक्शन? तो हमें डाटाबेस प्रोटेक्शन पे भी यहाँ पर जो है वो फोकस करना है, यानी कि जितने भी हमारे सॉफ्टवेयर एसेट्स हैं, ठीक है, उनके लिए जो भी हमने डाटाबेस बनाए हुए हैं, ठीक है, मेंटेन किए हुए हैं, उनकी प्रोटेक्शन करनी जरूरी है ताकि जो भी information है वो सेफ रहे। नेक्स्ट क्या टाइमली अपडेट्स, ठीक है, टाइमली अपग्रेड्स एंड अपडेट्स। अगर हमें कोई भी अपग्रेड करना है, ठीक है, कोई भी नई चीज लेनी है तो वो टाइमली की जाए ताकि technology के हिसाब से हम भी यहाँ पर चल सके। उसके बाद क्या ऑप्टिमाइज सॉफ्टवेयर यूटिलाइजेशन। तो हमारे जो सॉफ्टवेयर है उनको प्रॉपर तरीके से हंड्रेड परसेंट तरीके से उसको यूज करना है, क्योंकि हमारे पास देखो रिसोर्सेज कम होते हैं तो हमें उसे सही तरीके से यूज करना जो है वो जरूरी होता है। तो यहाँ पर जो हमारा आज का टॉपिक है एसेट क्लासिफिकेशन एंड कंट्रोल, वो यहाँ पर ओवर होता है। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, और किसी भी तरह का आपको डाउट आता है तो आप चैट बॉक्स से मैसेज करके पूछ सकते हो। और अगर आप सिस्टमेटिक मैनर में IT security की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो फटाफट से हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। हमारे जो कोर्सेज हैं वो इजीली एक्सेसिबल हैं। हमारे कोर्सेज में आपको मिल जाते हैं कॉन्सेप्चुअल वीडियोस जो कि हमारे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के मिक्स में अवेलेबल होते हैं। इसी के साथ हम आपको mock test, mega mock test और ई पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं जिनकी हेल्प से आप इजीली रिवीजन कर सकते हो। और ये जो हमारी लाइव क्लासेस होती हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाती हैं। तो अगर आप सिस्टमेटिक मैनर में IT security की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो फटाफट से हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। हमारे जो कोर्सेज हैं वो इजीली एक्सेसिबल हैं। अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हो तो IIBF learning centre application download कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। और अगर आप एक आईओएस यूजर हो तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर लीजिए ऐप स्टोर से, और वहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन कोड यूज करना है जी ई जी के डी। तो फटाफट से इन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और हमारे कोर्सेज में एनरोल कर लीजिए। और अगर आप अभी हमारे कोर्स में एनरोल करते हो तो आपको लगभग 82% का ऑफ मिल जाता है हमारे कोर्सेज पे, जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज करना है आशीष। तो फटाफट से इस कूपन कोड का यूज करके हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। और हमारे Telegram चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं इसमें एग्जाम से रिलेटेड, क्लासेस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो डालते रहते हैं। और अगर आपको भी किसी भी तरह की क्वेरी आती है तो आप इस चैनल पे हमें मैसेज कर सकते हो। तो फटाफट से हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर सेशन अच्छा लगा तो सेशन को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर जरूर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि वो भी इस सेशन का बेनिफिट जो है ले सके। तो thank you so much everyone, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।